नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। कल से कश्मीर दौरे पर केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, सुधर नहीं रहे घाटी के हालात। 45 दिनों से धधकते कश्मीर को संभालने अब सड़कों पर उतरी बीएसएफ। बॉर्डर पर ब्रह्मोस की तैनाती की खबर से तिलमिलाया चीन, कहा सीमा पर बिगड़ेंगे हालात। पीएम मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में उन्नत हथियारों से लैस नए रेजिमेंट की स्थापना को दी है मंजूरी। कानून व्यवस्था के मुद्दे पर यूपी में सारा विपक्ष हुआ एकजुट। विधानसभा में किया जोरदार हंगामा, मार्शल की मदद से विधायकों को किया गया बाहर। अपनी तारीफ कर फंसे एनएसजी चीफ, डीआरडीओ में बम मिलने का किया खुलासा, बोले किसी को नहीं मिला, हमने किया डिफ्यूज। गृहमंत्री राजनाथ की मौजूदगी में दिया बयान। और एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया और ओलंपिक धावक ओपी जयशाह आमने सामने। फेडरेशन की सफाई पर बोली, मैं सही हूं, महासंघ से लड़ भी सकती हूं। एनर्जी ड्रिंक नहीं देने पर मचा बवाल। आतंकी बुरहान वानी के एनकाउंटर के बाद से बिगड़े कश्मीर के हालात को काबू में करने के लिए बुधवार को गृह मंत्री राजनाथ सिंह घाटी जाएंगे। जानकारी के मुताबिक राजनाथ सिंह कश्मीर के लिए बुधवार को दिल्ली से रवाना होंगे। उनका ये कश्मीर दौरा दो दिनों का होगा। बताया जाता है कि राजनाथ सिंह वहां जाकर प्रशासनिक अधिकारियों और राजनेताओं से कश्मीर में उपजी हिंसा को लेकर बातचीत करेंगे। अलगाववादियों ने घाटी में अपने विरोध प्रदर्शन और बंद को 25 अगस्त तक बढ़ा दिया है। लिहाजा इलाके के सभी स्कूल, कॉलेज, बाजार, सार्वजनिक परिवहन और दूसरे व्यापार बंद है। पुरानी श्रीनगर और अनंतनाग में कर्फ्यू जारी है, जबकि कुलगाम, शोपिया, पुलवामा, बारामूला, बांदीपुरा, कुपवाड़ा और बड़गाम में भी पाबंदी लगाई गई है। कश्मीर हिंसा में अब तक 70 लोगों की मौत हो चुकी है। आतंकी बुरहान वानी के खात्मे के बाद कश्मीर में हिंसा और अशांति का दौर मंगलवार को छियालीसवें दिन भी जारी है। घाटी के कई इलाकों में अभी भी कर्फ्यू है। वहीं 11 साल बाद एक बार फिर शांति कायम करने के उद्देश्य से कश्मीर घाटी में बीएसएफ को तैनात किया गया है। केंद्र सरकार ने घाटी में सीमा सुरक्षा बल के 2600 जवानों की तैनाती की है। घाटी में बीएसएफ की 26 कंपनियों को राज्य के समस्याग्रस्त इलाकों में कानून व्यवस्था बनाने के लिए भेजा जा रहा है। इन बलों को गुजरात, राजस्थान और पश्चिम बंगाल से लिया गया है। इसके अतिरिक्त अमरनाथ यात्रा की ड्यूटी से हटाए जाने के बाद बल की 30 अतिरिक्त कंपनियों को भी अगले कुछ दिन में राज्य में भेजे जाने की संभावना है। देश के नॉर्थ ईस्ट में ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल तैनात किए जाने के ऐलान के साथ ही ड्रैगन का सिरदर्द शुरू हो गया है। तिलमिलाए चीन ने आगाह किया है कि अगर भारत ऐसा कोई कदम उठाता है तो ये सीमा पर स्थिरता का नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने पहाड़ों पर युद्ध के लिए विकसित ब्रह्मोस के उन्नत संस्करण से लैस एक नई रेजिमेंट की स्थापना को मंजूरी दी थी। इसकी लागत 4,300 करोड़ रुपए से अधिक होगी। नई रेजिमेंट अरुणाचल प्रदेश में तैनात की जाएगी, जिस पर चीन दावा जताता रहा है। हाल के वर्षों में सीमा पर भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच नियंत्रण रेखा को लेकर गतिरोध की गई घटनाएं हुई हैं। कानून व्यवस्था और अन्य मुद्दों पर सरकार को घेरने के लिए एकजुट हुए समूचे विपक्ष ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में जोरदार हंगामा किया। नतीजतन विधानसभा अध्यक्ष को मार्शल बुलाकर उन्हें बाहर करना पड़ा। नतीजतन विधानसभा अध्यक्ष को मार्शल बुलाकर उन्हें बाहर कराना पड़ा। सदन की कार्रवाई शुरू होते ही मुख्य विपक्षी BSP के साथ साथ BJP, RLD और अपना दल के सदस्य बैनर और तख्तियां लेकर सदन के बीचों बीच आकर हंगामा करने लगे। BSP सदस्यों ने Daliton par atyachar nahi chalega, नहीं चलेगा और कुछ अन्य नारे लिखी टोपियां पहनी थी। वहीं BJP ने कानून व्यवस्था, बिजली और महिला सुरक्षा के मुद्दों को नारेबाजी के जरिए उठाया। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक आरसी तयाल ने एक बड़ा बयान दिया है, जिस पर विवाद पैदा हो सकता है। डीजी ने एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि दो महीने पहले दिल्ली के डीआरडीओ भवन में आईईडी मिला था, जिसे दूसरी सुरक्षा एजेंसियां ना ढूंढ सकी और ना डिफ्यूज कर सकी, लेकिन ये काम हमने कर दिखाया। उन्होंने कहा कि उस आईईडी का पता एनएसजी ने लगाया और उसे डिफ्यूज भी किया। एनएसजी चीफ ने यह बयान एनएसजी के नए बने कंपोजिट बिल्डिंग के उद्घाटन के दौरान दिया है। इस कार्यक्रम में गृहमंत्री राजनाथ सिंह भी शामिल थे और उन्होंने एनएसजी के योगदान की अपने भाषण में तारीफ की। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ चौरासी में एनएसजी की स्थापना हुई थी, तब से इसने हिंदुस्तान की जनता के दिलों में अपने लिए जगह बना ली है। देश भर में भारी बारिश के बाद आधा देश बाढ़ में डूबा हुआ है। पश्चिम बंगाल, बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के जिलों में गंगा कल खतरे के निशान को पार कर गई। पीएम मोदी के चुनाव क्षेत्र वाराणसी में गंगा में इतनी पानी भर चुका है कि गंगा के घाट डूब गए हैं। 25 तारीख तक स्कूलों में छुट्टियां कर दी गई है। इलाहाबाद में भी ऐसा ही हाल ही देखने को मिल रहा है। इलाहाबाद, वाराणसी के साथ ही बलिया जिले का बड़ा हिस्सा बाढ़ की चपेट में है। पास में गाजीपुर भी बाढ़ से बचा नहीं है। बेतवा नदी उफान पर है और यहाँ के करीब 200 गांव बाढ़ में डूबे हुए हैं। बिहार में 10 लाख से ज्यादा आबादी बाढ़ की चपेट में है। छपरा जिला गंगा, गंडक और सरयू नदी से घिरा है। तीनों नदियां उफान पर है और 40 साल बाद छपरा शहर के घरों में, दुकानों में, दफ्तरों में पानी घुस गया है। बाढ़ ने सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश के जिलों को तबाह किया है। कई जिले पानी में डूबे हैं, घरों में पानी घुसा हुआ है, कई लोगों की मौत हो चुकी है और लोग बेबस होकर बस मदद के इंतजार में हैं। केंद्र ने बिहार और उत्तर प्रदेश के बाढ़ प्रभावित इलाकों में एनडीआरएफ की 10 टीमों को भेजा है ताकि इन राज्यों में फंसे असहाय लोगों की मदद के लिए बड़े पैमाने पर राहत और बचाव अभियान शुरू किया जा सके।
पाँच टीमों को ओडिशा में इसके बेस से तुरंत तैनाती के लिए हवाई मार्ग से उत्तर प्रदेश भेजा जा रहा है। पाँच टीमों को ओडिशा में इसके बेस से तुरंत तैनाती के लिए हवाई मार्ग से उत्तर प्रदेश भेजा जा रहा है, जबकि बाकी की पाँच टीमों को पंजाब के भटिंडा से हेलीकॉप्टर से बिहार भेजा जाएगा। ये टीमें छप्पन ऐसे दलों के अलावा है जो राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड के अलावा इन दो राज्यों में बाढ़ राहत अभियान चला रही है। डीजी ने देर रात गृहमंत्री राजनाथ सिंह को इन राज्यों में बाढ़ के हालात की नवीनतम जानकारी उपलब्ध कराई। रियो ओलंपिक में भारत को पदक दिलाने वाली पीवी सिंधु, साक्षी मलिक को इस बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इन दोनों के अलावा ओलंपिक में शानदार खेल दिखाने वाली जिम्नास्ट दीपा कर्माकर को भी ये सम्मान दिया जाएगा। पिस्टल निशानेबाज जीतू राय जीतू राय को भी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ये पहला मौका है जब चार खिलाड़ियों को एक साथ खेल रत्न का पुरस्कार मिलेगा। इस बार छह को द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाएगा, जबकि पंद्रह खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड देने का फैसला किया गया है। द्रोणाचार्य अवार्ड विश्वेश्वर नंदी, प्रदीप कुमार, महावीर नागापुरी रमेश, सागरमल दयाल, राजकुमार शर्मा को दिया जाएगा। उनतीस अगस्त को खेल दिवस के मौके पर भारत के राष्ट्रपति ये पुरस्कार खिलाड़ियों को देंगे। भारतीय खिलाड़ी ओपी जेशा ने रियो ओलंपिक में महिला मैराथन स्पर्धा को याद करते हुए कहा कि मैं वहां मर सकती थी, क्योंकि उन्होंने कहा कि उन्हें अधिकारियों द्वारा पानी और एनर्जी ड्रिंक मुहैया नहीं कराया गया था, जबकि भारत को निर्धारित स्टेशन दिए गए थे। जेशा रियो ओलंपिक की महिला मैराथन स्पर्धा में निराशाजनक दो घंटे सैंतालीस मिनट उन्नीस सेकंड के समय से नवासीवें स्थान पर रही थी। जेशा ने कहा, वहां काफी गर्मी थी। स्पर्धा सुबह नौ बजे से थी। मैं तेज गर्मी में दौड़ी। हमारे लिए कोई पानी नहीं था, ना ही कोई एनर्जी ड्रिंक थी और ना ही कोई खाना। केवल एक बार आठ किलोमीटर में रियो आयोजकों से मुझे पानी मिला, जिसे कोई मदद नहीं मिली। सभी देशों के प्रत्येक दो किमी पर अपने स्टॉल थे, लेकिन हमारे देश का स्टॉल खाली था। जेशा फिनिश लाइन पर मैराथन पूरी करने के बाद गिर गई थी और उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा था। नरसिंह को उनके बाउट से कुछ घंटे पहले अंतर्राष्ट्रीय खेल पंचायत ने चार वर्ष का बैन लगाकर ओलंपिक से बाहर कर दिया था। घर लौटने के बाद नरसिंह ने कहा कि अगर इस पूरे षड्यंत्र की सीबीआई जांच नहीं कराई गई तो भविष्य में खेल को बड़ा नुकसान होगा। उन्होंने कहा, मेरे साथ जो हुआ वो किसी के साथ ना हो। मुझे एक अगस्त को क्लियर किया गया था। नाडा अगर वाडा को पहले ही रिपोर्ट भेज देती तो मामले की सुनवाई मेरी बाउट से कुछ घंटे पहले नहीं होती। ये एक बड़ा षड्यंत्र है और इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। मुझे अपने वकील को रियो बुलाने तक का समय नहीं दिया गया। जो लोग इस साजिश के पीछे हैं उन्हें कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए और मैं प्रधानमंत्री से मिलकर अपनी गुहार लगाऊंगा। वैष्णो देवी जाने वाले भक्तों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। कटरा से अर्धकुंवारी तक नया ट्रैक बन रहा है, जिसे अगले कुछ महीनों में यात्रियों के लिए खोला जाएगा। आधुनिक सुविधाओं से बन रहे इस नए ट्रैक पर हालांकि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के आदेशों के चलते सिर्फ पैदल यात्री ही यात्रा कर पाएंगे। पुराने यात्रियों के साथ घोड़े, खच्चर और पिट्ठू भी चलते हैं। नया ट्रैक कटरा से करीब एक किलोमीटर दूर कटरा रियासी सड़क पर बालिनी पुल के पास से बन रहा है। इस ट्रैक की लंबाई सात किलोमीटर से थोड़ी ज़्यादा है। नए ट्रैक पर आपातकालीन स्थिति में एंबुलेंस ले जाने की भी सुविधा है। इस नए ट्रैक को हाई टेक बनाया जा रहा है। इस नए ट्रैक को हाई टेक बनाया जा रहा है और इसमें कई आधुनिक सुविधाएँ भी होंगी। श्राइन बोर्ड के मुताबिक इस नए ट्रैक पर हाईटेक शेल्टर बनाए जाएँगे, जिसका डिज़ाइन तैयार करने के लिए कई कंपनियों से बात चल रही है। इस न्यूज़ बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेट्रो टीवी से। नमस्कार।